आप सभी का स्वागत है, मैं अनिश कुमार। दोस्तों, MCC ने बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जारी किया है रजिस्ट्रेशन, पेमेंट और चॉइस फिलिंग के रिगार्डिंग, यानी कंप्लीट counselling के रिगार्डिंग, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आप सभी को बता दूं 56 पेज का है। फ्रेंड, एक वीडियो में बताना बहुत मुश्किल है। मैं six to seven video upload करूंगा दो से तीन दिन में, जो कि कंप्लीट आप सभी को देखना है, ताकि जब आप सभी रजिस्ट्रेशन करें तो आप सभी को रजिस्ट्रेशन में किसी प्रकार का प्रॉब्लम ना हो। नहीं तो अगर ये नहीं समझते हैं तो रजिस्ट्रेशन करना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा, आपको समझ में नहीं आएगा। तो शुरू करते हैं फ्रेंड, चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो अभी मैं आप सभी को जो इंट्रोडक्शन इसने जारी किया है वो मैं आप सभी को कंप्लीट समझा देता हूँ। नेक्स्ट वीडियो से आप सभी को प्रत्येक कोटा के बारे में मैं आप सभी को समझाऊंगा, जो कि इस बार आप सभी को रजिस्ट्रेशन करना है, एडमिशन लेना है। Medical counselling कमीशन यानी MCC ने कहा है, क्लियर कहा है कि स्टूडेंट्स चाहे स्टेट में या ऑल इंडिया के लिए जब रजिस्ट्रेशन करेंगे, एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे, तो एक बार ही आप सभी को रजिस्ट्रेशन करना है, एक बार ऑल इंडिया के लिए और एक बार स्टेट कोटा के लिए। आपको दोबारा किसी भी स्टेट हो या ऑल इंडिया, दोबारा आपको नहीं करना है। अगर आप सेकेंड टाइम यानी एक से ज़्यादा आप करते हैं रजिस्ट्रेशन, तो आप सभी का जो भी रजिस्ट्रेशन है कैंसिल कर दिया जाएगा, अलॉटमेंट आपको कैंसिल कर दिया जाएगा, आपको counselling से वंचित कर दिया जाएगा। यहाँ पे क्लियर लिखा है। तो फ्रेंड, मैं आप सभी को बता दूं, जब आप 15% के लिए counselling करते हैं तो आपको एक बार ही counselling करना है। एक बार counselling करने के बाद आप फर्स्ट राउंड, सेकेंड राउंड और मॉपअप राउंड के लिए एलिजिबल होते हैं। आपको सिर्फ प्रत्येक राउंड में चॉइस फिल करना है। फर्स्ट राउंड में अलग चॉइस फिल करना है, सेकेंड में भी आपको दोबारा चॉइस फिल करना है और मॉपअप राउंड में भी दोबारा चॉइस फिल करना है। बाकी दोबारा आप सभी को रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। और सेम अगर 85% के लिए आप जब रजिस्ट्रेशन करते हैं तो एक बार ही आप सभी को 85% स्टेट कोटा के लिए रजिस्ट्रेशन करना है। और यहाँ पे लिखा गया है सिक्योरिटी डिपॉजिट के रिगार्डिंग, इसने बताया है कि जो स्टूडेंट्स का सेकेंड राउंड में सीट अलॉटमेंट कर दिया जाता है और अगर आप सब सेकेंड राउंड में सीट अलॉटमेंट के बाद ऑल इंडिया 15% एडमिशन नहीं लेते हैं, तब आपका जो सिक्योरिटी मनी है वो जब्त कर लिया जाएगा, वापस नहीं किया जाएगा, आपको रिफंड नहीं किया जाएगा। और अगर आप सब सेकेंड राउंड में एडमिशन ले लेते हैं तो आपके अकाउंट में डायरेक्ट रिफंड कर दिया जाएगा। MCC ने क्लियर बताया है कि अगर आप सभी जब रजिस्ट्रेशन करेंगे counselling के लिए, अगर रॉन्ग इन्फॉर्मेशन देते हैं तो एडमिशन यानी अलॉटमेंट कॉलेज होने के बावजूद आप सभी का अलॉटमेंट रद्द कर दिया जाएगा। तो आप सभी को अच्छे से इंफॉर्मेशन देना है, जो कि MCC अपने वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कराएगी। MCC ने बताया है कि जब आप MCC के साइट पर रजिस्ट्रेशन करते हैं 15% के लिए, तो इसने क्लियर कहा है कि आप सभी को अच्छे से इंफॉर्मेशन देना है, आप सभी को करेक्शन करने के लिए दोबारा मौका नहीं दिया जाएगा, एडिट या मॉडिफाई नहीं कर सकते। और अगर आप MCC को मेल करते हैं तो मेल का रिस्पॉन्स आपको क्लियर नहीं दिया जाएगा। तो फ्रेंड, आप सभी को अच्छे से रजिस्ट्रेशन करना है।
और MCC ने बताया है कि जब आप जब आप MCC की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करेंगे, रजिस्ट्रेशन के पहले अपना एलिजिबिलिटी और Domicile स्टेटस जरूर चेक कर लें। मतलब मैं आप सबको बता दूं कि MCC 15% के लिए रजिस्ट्रेशन तो करेगा ही करेगा, counselling कराता ही है, लेकिन बहुत सारे ऐसे कोटा हैं जो कि 85% और 100% पे MCC ही counselling करेगा। मैं आपको इसके रिगार्डिंग नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। तो फ्रेंड, आपको अगर Domicile का स्टेटस चेक करना है तो मैंने इसके रिगार्डिंग वीडियो बना दिया है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे दिया है, आप सभी देख लेंगे। और MCC ने कहा है कि जब आप MCC पर रजिस्ट्रेशन करेंगे तो जो आपने मोबाइल नंबर और email ID at a time of NEET application form जब दिसंबर में आपने फिलअप किया था, जो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपने दिया था वहीं देंगे, MCC ने कहा है। लेकिन अगर बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे मैसेज करेंगे कि भैया मेरे पास मोबाइल भी नहीं है, ईमेल आईडी भी भूल गए हैं, तो रेयर केस में आप दूसरा दे सकते हैं। लेकिन MCC ने इसके रिगार्डिंग कोई ऐसा नोटिस नहीं जारी किया है, उसने सिर्फ कहा है कि मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपको वहीं देना है। और फ्रेंड, आप सबको बता दूं कि ऑल इंडिया कोटा इंक्लूडेड ये जो सेवन स्टेप दिए गए हैं, जो कॉलेज और यूनिवर्सिटी दिया गया है, इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में आपको कंप्लीट बताऊंगा। ये बहुत लंबा वीडियो होने वाला है, ठीक है, क्योंकि इसके बारे में जब तक आप नहीं समझेंगे तो आप रजिस्ट्रेशन करना आपके लिए बेहद मुश्किल हो जाएगा। कि रजिस्ट्रेशन जब करेंगे तो आपको इस बात का ध्यान देना है कि आपको कहाँ रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे करना है, नहीं तो अच्छा मार्क्स होने के बावजूद आपको अच्छा कॉलेज नहीं मिलेगा। इसके अंदर बहुत सारे अच्छे अच्छे कॉलेज आते हैं। तो बस अभी के लिए इतना ही, मैंने इंट्रोडक्शन दे दिया जो जो इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट वीडियो स्टार्ट करेंगे जो भी इंफॉर्मेशन है रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग उसके बारे में। तो हमारे साथ बने रहें, चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching video.